Hi everyone, welcome to our YouTube channel Mining Technical. आज की इस वीडियो में हम लोग BCCL 2024 Junior Overman Examination के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। ये एग्जामिनेशन आज ही के दिन हुआ है और आज ही के दिन हम लोग जो है क्वेश्चन जो है यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। जो भी क्वेश्चन होंगे क्वेश्चन पेपर के वो non-technical वाले क्वेश्चन होंगे। टेक्निकल क्वेश्चंस के लिए हम लोग अलग से एक वीडियो बना देंगे जिसमें टेक्निकल क्वेश्चन सिर्फ हम लोग वहाँ पे पुट करेंगे और फिर उसका हम लोग सॉल्व करेंगे, सॉल्यूशन एंड एक्सप्लेनेशन। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप इंटरेस्टेड है हमारे सरदार ओवरमैन कोर्स में तो हमने लॉन्च किया है the ultimate Overman Sardar course, जो हमारे ऐप Mining Technical पर उपलब्ध है, चाहे तो आप इनरोल करा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने हमें हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं और साथ ही हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि माइनिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, how many bones are there in human body? मानव शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है? सवाल का सही उत्तर क्या होगा? बहुत ही सिंपल सवाल था, सही उत्तर है 206। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Who discovered electron? Electron की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड, जेम्स चैडविक, न्यूटन या फिर नन ऑफ these. इस सवाल का सही उत्तर है नन ऑफ these, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन का जी खोज है वो जे जे थॉम्सन ने की थी, ठीक है, अठारह सौ संतानवे में। वहीं अगर बात बात करूँ रदरफोर्ड की तो अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने खोज किया था प्रोटॉन का 1911 में, और चैडविक की बात की जाए तो चैडविक ने खोजा था न्यूट्रॉन को 1932 में। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Which is water soluble vitamin? इनमें से कौन जो विटामिन है वो पानी में घुलने वाला है? Vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin K. सही उत्तर क्या होगा? Vitamin C. Vitamin C और विटामिन बी जो हैं वो वाटर सॉल्युबल विटामिन होते हैं, whereas vitamin A, D, E and vitamin K fat soluble होते हैं। तो हमारा आंसर कौन सा होगा इस सवाल का? Question answer option number B. चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Tropic of Cancer does not pass through which of the following Indian state? Tropic of Cancer इनमें से कौन से भारतीय राज्य से होकर नहीं गुजरता है? उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, झारखंड। इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है option number A, Uttar Pradesh, क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की बात करें तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ पर आप गुजरात देख सकते हैं, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर ये गुजरता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, वह है when was Coal India Limited establish? इसका आंसर मुझे देने की आवश्यकता नहीं है। आई होप 99% क्या 100% सबको पता होगा इसका आंसर क्या होता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। First women Sainik school of the country has been opened in which state? ठीक है, भारत में पहली सैनिक स्कूल महिलाओं के लिए किस राज्य में जो है ओपन किया गया है? मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है option number C, Uttar Pradesh. पहली गर्ल सैनिक स्कूल जो है वो वृंदावन मथुरा में खोला गया है उत्तर प्रदेश में। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
जो है how many medals did India win in the Olympic Games 2024? 2024 में आयोजित पेरिस ओलंपिक्स गेम्स में भारत ने कितने मेडल्स जीते हैं? छः, दो, तीन या फिर सात। इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ए छः। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है who has been awarded the PEN Pinter Prize 2024 for literary contribution? साहित्य में कंट्रीब्यूशन के लिए किसे 2024 का पेन पिंटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? उषा ठाकुर, शशि थरूर, प्रीति सुदान या फिर अरुंधति रॉय। इस सवाल का जो सही उत्तर है वो है option number D Arundhati Roy. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है question number nine, which team has won the title of recently held women's Asia Cup 2024? हाल ही में आयोजित महिलाओं का एशिया कप 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? इंडिया, श्रीलंका, अफगानिस्तान या फिर पाकिस्तान। इस सवाल का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका। हाल ही में आयोजित वुमेन एशिया कप 2024 को जो है श्रीलंका ने भारत को आठ विकेट से हराकर फाइनल जो है जीता था। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Who is the current chief of army staff of India? Army staff के जो चीफ हैं अभी करंट में वो कौन है? मनोज पांडे, दिनेश कुमार त्रिपाठी, उपेंद्र द्विवेदी या फिर कमल तिवारी। तो इस सवाल के जो सही उत्तर है वो है उपेंद्र द्विवेदी। इससे पहले जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो थे जनरल मनोज पांडे। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है find the missing number seven nine twelve seventeen twenty four thirty five. यानी यहाँ से अब रीजनिंग का सवाल शुरू होता है, तो आपको मिसिंग नंबर यहाँ पे कैलकुलेट करना है। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए इसका देखिए सॉल्व करने का तरीका बेहद सिंपल है। देखिए सात में हमने दो जोड़ा तो हो गया नौ, नौ में हमने जोड़ा तीन तो हो गया बारह, बारह में हमने जोड़ा पाँच तो सत्रह हो गया, सत्रह में हमने जोड़ा सात तो हो गया चौबीस, और चौबीस में हमने जोड़ा ग्यारह तो हो गया पैंतीस। नेक्स्ट क्या जोड़ेंगे, ठीक है, नेक्स्ट हमको क्या जोड़ना है ये हमको पता लगाना है। तो आप यहाँ पे देखिएगा तो एक पैटर्न फॉलो हो रहा है। वो पैटर्न क्या है कि हम लोग प्राइम नंबर हम लोग जो है वो ऐड करते जा रहे हैं। पहला प्राइम नंबर दो था, फिर तीन था, पाँच था, सात था, ग्यारह था, ग्यारह के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है वो तेरह। पैंतीस में अगर हम लोग तेरह जोड़ेंगे तो आएगा फोर्टी एट, तो forty eight will be our answer. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि अगर फन जो है इकतालीस के बराबर है और रोज़ संतावन के बराबर है तो वाइट किसके बराबर होगा? पैंसठ, तिरसठ, बासठ या छियासठ। बहुत ही सिंपल सवाल है, इसको सॉल्व करते हैं। इसका राइट आंसर तो ऑप्शन नंबर ए आएगा, पर चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए फन, ठीक है, फन अगर हम इसको ऐसा लिखते हैं ना तो एफ जो है ना अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में ये सिक्स पोजीशन पे आता है। अगर मैं ऐसा करूँ A B C D E F one two three four five six, तो एफ बराबर कितना हो गया, छः हो गया। यू बराबर आता है यहाँ पे इक्कीस और एन बराबर आता है चौदह। तीन सबको जोड़ेंगे तो कितना आएगा फोर्टी वन। उसी तरह रोज़ को भी हम लोग इस तरह से कर सकते हैं। रोज़ में आर आता है अठारह पे, ओ आता है पंद्रह पे, एस उन्नीस पे आता है और ई फाइव पे आता है। सबको जोड़ेंगे तो आएगा संतावन। उसी तरह जब हम लोग वाइट को जोड़ेंगे ठीक है, वाइट में क्या है, डब्लू है, डब्लू का मतलब तेईस है, एच है, एच का मतलब आठ है, आई है, आई का मतलब नौ है, और टी है, टी का मतलब बीस और ई है, ई का मतलब पाँच है। सबको जोड़ेंगे तो आ जाएगा सिक्सटी फाइव, तो sixty five will be our answer. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Five person are standing in a row, J is behind N but ahead of P, both L and M are ahead of N, who is standing in the middle. बोला गया है कि पांच लोग रो में बैठे हैं। देखिए कॉलम इसको बोलते हैं, रो इसको बोलते हैं। तो पांच लोग बैठे हुए, पांच लोग, तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच में बैठे हुए बोला गया है कि जो जे है ना वो एन से पीछे बैठा हुआ है, मतलब जो एन होगा, ठीक है, वो जो है J is behind N, N जो होगा वो जे से आगे होगा, तो जे, ठीक है, जे क्या हो गया, एन से पीछे हो गया। इसके अलावा क्या बोला है कि जो जे है ना वही पी से भी, पी से वो आगे है, पर यानी एन से तो जे जो है पीछे है लेकिन पी से आगे है। इसके अलावा ये भी बोला गया कि जो एल और एम है वो एन से आगे है, तो एल और एम जो है एन से आगे हैं, तो L M N J P बोला गया कि बीच में कौन बैठा हुआ है, तो बीच में कौन बैठा हुआ है, बीच में एन बैठा हुआ है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी एन हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ आते हैं। A was born five years before B, A जो है बी से पाँच साल पहले जन्म लिया है। B is four years older than C, B जो है सी से चार साल बड़ी है और डी से तीन साल छोटी है। अगर ए का जो एज है वो सत्रह साल है तो डी का एज क्या होगा। यहाँ पे सिंपल से दिया है ए का एज सत्रह साल है। इसके अलावा ये भी बोला गया है कि जो बी है वो ए से पाँच साल छोटी होगी, क्योंकि ए जो है बी से पाँच साल पहले बड़ा है, तो जो है बी का एज कितना होगा, ए माइनस पाँच, क्योंकि ए जो है बी से पाँच साल बड़ा है। तो ए कितना आंसर दिया हुआ है सत्रह, सत्रह में से पाँच माइनस करेंगे तो बारह। बी का आंसर कितना, बी का एज कितना आ गया बारह। हमको निकालना क्या है, डी का एज। अभी यहाँ पे ये भी बताया गया है कि जो डी, सॉरी जो बी है, बी जो है वो तीन साल छोटी है किससे, डी से, यानी जो भी बी का एज होगा, ठीक है, उसमें तीन साल जोड़ देंगे तो डी के बराबर हो जाएगा। तो बारह एज था बी का, इसमें तीन साल जोड़ दिए तो कितना हो गया पंद्रह, तो डी का एज कितना हो गया पंद्रह, तो पंद्रह विल बी आवर आंसर. ठीक है, बहुत ही सिंपल आंसर है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। पॉइंटिंग टू अ गर्ल, ठीक है, Mohan said she is the only daughter of my grandfather's only child, how is that girl related to Mohan. Mohan एक लड़का है जो किसी लड़की को देखते हुए कहता है ये जो लड़की है ये मेरे ग्रैंड फादर की, जो मेरा ग्रैंड फादर था उसका इकलौता बेटा का बेटी है। तो ये मोहन और ये जो गर्ल है ये आपस में कैसे संबंधित है। देखिए इसका ग्रैंड फादर का जो एक ही संतान है, ठीक है, ठीक है, उस वो वो कौन होगा, मोहन का पिता होगा, और उसी, ठीक है, पिता का जो एक बेटी होगी वो कौन होगी, मोहन की बहन होगी। तो सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, सिस्टर।
अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है 16, a train having length of 200 meters is running with a speed of 72 kilometre per hour, how much time will it take to cross 200 metre long platform. ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन में पूछा, पूछा गया है कि एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जिसकी लंबाई 200 मीटर है और एक ट्रेन भी है जिसकी लंबाई कितनी है, 200 मीटर है। ट्रेन की जो स्पीड है वो 72 किलोमीटर प्रति घंटे की है। आपको बताना है प्लेटफॉर्म को पार करने में ट्रेन कितना समय लेगा, और ये समय आपको बताना है सेकंड्स में, क्योंकि ऑप्शंस सेकंड्स में दिए गए हैं। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो आपको सबसे पहले निकालना है डिस्टेंस। डिस्टेंस स्पीड दिया हुआ है, तो हमको पता है कि जो डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है, ठीक है, स्पीड इनटू टाइम। हमको निकालना है क्या, टाइम। तो टाइम इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाई स्पीड। ठीक है, टाइम इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाई स्पीड। डिस्टेंस कितना होगा, 200 मीटर प्लेटफॉर्म का और 200 मीटर ट्रेन का, तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर करना है, 400। स्पीड कितना हुआ है, ठीक है, स्पीड दिया हुआ है 72 किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ पे देखिए ध्यान देना है, स्पीड जो है हमारा डिस्टेंस ये निकल चुका है। स्पीड हमको क्या किस में निकालना है, हमको स्पीड निकालना है मीटर पर सेकंड में, क्योंकि यहाँ पे स्पीड जो है देखिए दिया हुआ है किलोमीटर प्रति घंटा में, लेकिन ऑप्शन में हमको आंसर क्या चाहिए, सेकंड्स में। तो स्पीड जो हमको किलोमीटर पर घंटा आर में दिया हुआ है, इसको हमको मीटर पर सेकेंड में करना होगा। तो उसको करने के लिए क्या करेंगे, 72 है, इसको 1000 से इधर से मल्टीप्लाई कर दिए और 60 और 60 से डिवाइड कर दिए। तो अब इसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, इसको सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, कहाँ गया, हाँ। अब ये स्पीड को अगर आप मीटर पर सेकेंड बदलिएगा 72 को, तो आ जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड। और हमने हमको पता है कि time equal to distance by speed होता है। 400 मेरा मीटर मेरा टोटल डिस्टेंस है और स्पीड मेरा कितना है, 20 मीटर पर सेकेंड। तो मेरा जो टाइम लगेगा वो कितना होगा, दो दूना चार, बीस सेकेंड लगेगा। ये हमारा आंसर है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। The average of 50 numbers is 38। 50 संख्याओं का जो एवरेज है वो है 38। Two numbers 45 and 40, 45 and 55 are removed. If two numbers 45 and 55 are removed then what will be the average of the remaining number. अब 50 नंबर में से दो संख्या 45 और एक 55 हटा लिए जाते हैं, तब एवरेज क्या होगा, ये सवाल में पूछा गया। अभी 50 नंबर है, 50 नंबर का एवरेज है 38, उसमें से दो नंबर जो हटा दीजिए 55 और 45, तो नया जो एवरेज बनेगा वो क्या होगा। तो हमको पता है एवरेज का फार्मूला। एवरेज का फार्मूला क्या होता है, जितना भी नंबर्स हैं उनका सम यानी सबको जोड़ दीजिए और जितना संख्याओं का संख्या है उसको नीचे लिख दीजिए, यानी टोटल नंबर्स, ठीक है, कितना नंबर है। तो हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एवरेज है 38, कितना सं, कितना संख्याओं का, 50 संख्याओं का सम हमको पता नहीं है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको सम पता चल जाएगा, ठीक है, कि 50 नंबर का जो सम है वो कितना होगा, 38 गुना 50 करेंगे तो ये 1900 आ जाएगा। तो हमको 50 नंबर का जो सम है, ठीक है, 50 नंबर का जो सम है कितना आ जाएगा, आ जाएगा 1900। अब क्या बोला गया है कि इस 50 नंबर में से ना दो नंबर अब हटा लेना है। तो अब दो नंबर हटाने के बाद इसमें नंबर कितना बचा, अब इसमें अड़तालीस नंबर बचा, दो तो माइनस हो गया ना। अब अब चूंकि ये 50 नंबर जो है में 45 और जो है पचपन हटा दिया गया है, तो सम में भी ये दो माइनस हो जाएंगे। 45 और 55 मिला के होते हैं 100, यानी जो 50 नंबर का जो संख्या था ये दो नंबर हटने से कितना माइनस हो जाएगा, 100 माइनस हो जाएगा, क्योंकि इनका सम 100 था। तो ये 1800 कितना आ गया, 48 नंबरों का सम आ गया। ठीक है, 48 नंबर का सम आ गया, टोटल नंबर कितना 48 है। तो एवरेज का फार्मूला हम लोग क्या करते थे, sum divide by total number. Sum कितना है 1848 नंबर का, टोटल नंबर कितना 48। इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो आंसर आएगा 37.5, ये हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, चाहे तो आप एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, Ramesh completes a piece of work in ten days, Suresh complete the same work in fifteen days, how many days will they together complete the work. बोला कोई काम है, कोई काम है जिसको जो रमेश है वो दस दिन लगाता है कंप्लीट करने में, और एक सुरेश नाम का लड़का है वही काम को, ठीक है, लेकिन वो पंद्रह दिन में काम कर, कर, करता है, कंप्लीट करता है वो। तो दोनों मिल करके कितना टाइम लगाएंगे उस काम को कंप्लीट करने के लिए। तो देखिए रमेश जो है ना उस काम को दस दिन में कर रहा है, तो एक दिन वो कितना काम कर रहा होगा, एक बटा दस। जो सुरेश है उसी काम को पंद्रह दिन में कर रहा है, तो एक दिन वो कितना काम करेगा, एक बटा पंद्रह। दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे, एक बटा दस प्लस एक बटा पंद्रह, एलसीएम लेंगे तीस आएगा, ये थ्री प्लस ये टू, तो ये पाँच बटा तीस हो गया, यानी कैंसिल किए तो वन बटा सिक्स। अब ये दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, वन बटा सिक्स, तो कितना समय लगेगा, बस इसको पलट देना है, सिक्स डेज लग जाएगा। तो यही हमारा आंसर होगा, option number C, six days. कोई भी डाउट है प्लीज़ कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है, या हम आपको लगता है कि हम हमसे कुछ आ, कोई गड़बड़ हुआ है तो प्लीज़ उसको भी पॉइंट आउट कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। The simple interest accrued on a amount of rupees fifteen thousand in three years is rupees five thousand four hundred, find the rate of interest. यानी सिंपल इंटरेस्ट जो है हमको मिला है पंद्रह हज़ार, हमने पैसा लगाया तीन सालों के लिए, तो हमको सिंपल इंटरेस्ट कितना मिला, पाँच हज़ार चार सौ। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है हमसे पूछा गया है। तो हमारा जो प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, वो कितना है, पंद्रह हज़ार। हमने कितने सालों के लिए लगाया, तीन सालों के लिए लगाया, थ्री इयर्स। और हमारा सिंपल इंटरेस्ट कितना मिला है, पाँच हज़ार चार सौ। ठीक है, फॉर्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट का, फॉर्मूला क्या है, P into R into T divided by hundred. ठीक है, तो यहाँ पे आर रेट ऑफ इंटरेस्ट है, टी टाइम है, पी है जो प्रिंसिपल अमाउंट है, सिंपल इंटरेस्ट है। तो सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है कितना है, पाँच हज़ार चार सौ। प्रिंसिपल कितना है, पंद्रह हज़ार। आर हमको पता नहीं है, टाइम है थ्री और हंड्रेड तो है। तो अब इसको इधर भेज देते हैं, इसको इधर भेज देते हैं, और तो क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार चार चार सौ हो गया इंटू सौ हो जाएगा, और जो पंद्रह हज़ार यहाँ नीचे आ जाएगा, और तीन भी नीचे आ जाएगा, इज इक्वल टू आर हो जाएगा। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा बारह। तो right answer will be option number B twelve percent. और आज की इस वीडियो का सबसे आखिरी सवाल है, ठीक है, वो ये है कि the ratio of the number of boys and girls in a school is three is to two, the number of boys is five hundred more than number of girls, what is the number of girls. बोला गया कि स्कूल है जिसमें बॉयज़ भी हैं और इसमें गर्ल्स भी हैं, उनकी जो रेशियो है, उनका जो अनुपात है वो थ्री इज टू टू है। इसके अलावा यहाँ पे यही बोला गया है कि जो लड़कों की जो संख्या है, ठीक है, वो लड़कियों की संख्या से पाँच सौ ज़्यादा है, तो लड़कियों की संख्या क्या है ये पूछा गया है। तो देखिए हम लोग एक्स मान लेते हैं, क्योंकि रेशियो है three two three two two, तो थ्री एक्स हो जाएगा नंबर ऑफ बॉयज़ और टू एक्स हो जाएगा नंबर ऑफ गर्ल्स। अब यहाँ पे देखिए क्या है, बोला गया है कि जितना बॉयज़ है, बॉयज़ हमारा कितना हो गया थ्री एक्स, गर्ल हमारा कितना है टू एक्स। अब यहाँ क्या बोला गया है कि number of boys is five hundred more than number of girls, यानी जो नंबर ऑफ बॉयज़ है वो नंबर ऑफ गर्ल्स से पाँच सौ ज़्यादा है, ठीक है, नंबर ऑफ गर्ल्स से पाँच सौ ज़्यादा है। तो ये टू एक्स इधर करेंगे तो three x minus two x is equal to five hundred होगा, यानी x equal to five hundred आ गया, एक्स बराबर पाँच सौ आ गया। एक्स का वैल्यू हमको आ चुका है, हमको निकालना है नंबर ऑफ गर्ल्स, ठीक है, नंबर ऑफ गर्ल्स क्या था टू एक्स, एक्स का वैल्यू हमको पता है पाँच सौ, तो टू इंटू एक्स करेंगे यानी टू इंटू पाँच सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा हज़ार। तो नंबर ऑफ गर्ल्स कितना है हज़ार है, नंबर ऑफ बॉयज़ कितना होगा अगर पूछा था तो पंद्रह सौ हो जाता। तो ये हुआ आज का complete video on the topic BCCL Junior Overman 2024 questions paper. I hope आपको वीडियो पसंद आया। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही रिलेटेड कंटेंट आपको बहुत ही टाइमली मिलते रहे। और अगर आपको इंटरेस्टेड है हमारी ultimate target Overman Sardar course में तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो में। टिल देन एज ऑलवेज, जय हिंद, जय भारत।